नमस्कार, मैं Hemant Baghel आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपनी इस यूट्यूब चैनल में। भारत के इतिहास से अक्सर पूछे जाने वाली परीक्षाओं पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे और मैं जो हूं 10 क्वेश्चन लेता हूं जिनको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं। ये क्वेश्चन CGPSC या फिर UGC NET JRF या फिर किसी भी परीक्षा जहां पर भारत के इतिहास से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वहां के लिए काम आ सकता है। तो आप लोग आखिर तक देखिएगा वीडियो को और आपसे जितने भी क्वेश्चन सॉल्व होंगे आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ मैंने लिया है, किसने असहयोग आंदोलन को समर्थन नहीं दिया था? तो देखिए, असहयोग आंदोलन की अगर हम लोग बात करें तो महात्मा गांधी जी द्वारा सन 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। महात्मा गांधी जी के द्वारा भारत में चलाया गया पहला बड़ा आंदोलन था ये। तो ये जो आंदोलन था ये भारत में अब तक जितने भी आंदोलन हुए थे 1920 तक, इससे पहले क्या हुआ था, होम रूल आंदोलन हुआ, स्वदेशी आंदोलन हुआ, और जिस तरह से महात्मा गांधी ने इस चीज़ को प्रस्तुत किया तो कई सारे नेता इसके समर्थन में नहीं थे। तो आपको बताना है कि असहयोग आंदोलन को किस नेताओं ने समर्थन नहीं दिया था। तो बहुत सारे नेता थे, वैसे मौलाना शौकत अली जी हो या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, इन सब ने महात्मा गांधी जी का बढ़ चढ़ के साथ दिया। लेकिन वही कुछ ऐसे भी नेता थे जैसे कि मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने सन 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच सुलह करवाया था। उसके बाद जो सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं, एनी बेसेंट है, मदन मोहन मालवीय हैं, इन लोगों ने महात्मा गांधी जी के इस असहयोग आंदोलन का समर्थन नहीं दिया था। ध्यान रखेंगे, ये लोग पक्ष में नहीं थे, ये लोग एक तरह से विरोध कर रहे थे। इनके अलावा और भी लोग थे जिनका नाम आप लोग याद रखिएगा। मदन मोहन मालवीय जी एक हो गए। इसके अलावा आप याद रखेंगे देशबंधु चित्तरंजन दास, विपिन चंद्र पाल, शंकर नायर, एक और नाम है, हाँ शंकर नायर, एक नाम याद रखेंगे नारायण चंद्रावरकर, सर नारायण चंदावरकर। तो ये सब जो हैं विरोध में थे। एक बार फिर से नाम सुन लीजिएगा, मोहम्मद अली जिन्ना जो कि मुस्लिम लीग के बड़े नेता थे और पाकिस्तान का जन्म इन्हीं के कारण हुआ था। सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना के समय से थे। वहीं जो एनी बेसेंट जिन्होंने होम रूल लीग आंदोलन चलाया था, मदन मोहन मालवीय ये हिंदू महासभा से जुड़े हुए थे। इसके अलावा देशबंधु चित्तरंजन दास जिनको सी आर दास बोला जाता है, आगे चल करके जिन्होंने स्वराज दल की स्थापना की थी उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ तेईस में। उसके बाद विपिन चंद्र पाल, विपिन चंद्र पाल, उसके बाद शंकर नायर और सर नारायण चंदावरकर। तो इन लोगों ने महात्मा गांधी जी के असहयोग आंदोलन का समर्थन नहीं किया था। जो एनी बेसेंट थी ना, ये जो एनी बेसेंट थी, जिन्होंने सन 1917 में कांग्रेस का अधि कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी और कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला थी ये। तो एनी बेसेंट जी ने एक वाक्य कहा था महात्मा गांधी जी के इस आंदोलन के लिए कि ये जो है, मतलब ये जो आंदोलन है ये स्वतंत्रता आंदोलन को धक्का है, मतलब कि जो स्वतंत्रता आंदोलन जो चल रहा है उसको पीछे धकेल देगा, इस टाइप से बोला था एनी बेसेंट जी ने। तो इसको ध्यान रखेंगे आप लोग, ये भी पूछा गया है। और ये जो है बंगाल के कुछ क्रांतिकारी संगठन, तो इन्होंने ना महात्मा गांधी जी के असहयोग आंदोलन को समर्थन दिया था। ध्यान रखेंगे, ये अपने आप में एक अलग चीज़ है कि जो क्रांतिकारी आंदोलनकारी थे, जो कि हथियार के दम पर भारत को स्वतंत्र करवाना चाहते थे, तो इन्होंने महात्मा गांधी जी के इस अहिंसात्मक आंदोलन का समर्थन किया था। और बाकी ये सब जो जो थे ना, ये जो नेता थे, ये लोग क्या चाहते थे कि जो अधिकतर नरमपंथी लोग थे और ये लोग जो हैं भारत का जो आज़ादी है वो संवैधानिक और न्यायपूर्ण ढंग से प्राप्त करना चाहते थे। मतलब कि जो भारत की स्वतंत्रता का जो संघर्ष है वो संवैधानिक तरीके से चले और न्यायपूर्ण तरीके से चले, तो ये इनका जो है उद्देश्य था। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न कथन को पढ़िए। तो पढ़ लेते हैं कथन को हम लोग। तो पहला कथन बोल रहा है, फिरोज शाह तुगलक ने अपने सिक्कों पर खलीफा का नाम उत्कीर्ण करवाया। जी हाँ, ये वाला जो कथन है ये बिल्कुल सही है कि जो फिरोज शाह तुगलक, जो कि तुगलक वंश का तीसरा शासक था, सबसे पहला शासक कौन हुआ, गयासुद्दीन तुगलक, दूसरा था मोहम्मद बिन तुगलक, वही पागल सुल्तान, और तीसरा था फिरोज शाह तुगलक। तो इसने अपने सिक्कों में खलीफा का नाम उत्कीर्ण करवाया। खलीफा कौन होता था, तो ये मुसलमानों का सबसे बड़ा धर्म गुरु होता था ये खलीफा। दूसरा बोल रहा है, अलाउद्दीन खिलजी ने इक्ता के स्थान पर नकद वेतन देना शुरू किया। तो अलाउद्दीन खिलजी जो कि खिलजी वंश का शासक था, इसके चाचा थे जलालुद्दीन खिलजी, जिसने खिलजी वंश की नींव रखी, और अलाउद्दीन खिलजी ने अपने चाचा की हत्या करके सत्ता प्राप्त की थी। तो, तो जो अलाउद्दीन खिलजी है, इसने क्या किया, इक्ता, इक्ता मतलब होता है एक प्रकार से जागीर, इक्ता व्यवस्था, इसकी शुरुआत किसने की थी भारत में, तो इल्तुतमिश ने की थी, जो गुलाम वंश का शासक था। तो इल्तुतमिश ने इक्ता व्यवस्था शुरू की थी और क्या किया जाता था, जो अधिकारी होते थे उनको नकद वेतन न दे करके इक्ता दे दिया जाता था, अर्थात किसी क्षेत्र की जागीरदारी दे दी जाती थी। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, इक्ता के स्थान पर नकद वेतन देना शुरू किया। ये पहला शासक था दिल्ली सल्तनत का जिसने अपने अधिकारियों सैनिकों को नकद वेतन देना शुरू किया था। तो ये भी सही है, ये दोनों सही हैं। तीसरा बोल रहा है, सिकंदर लोदी ने अलाउद्दीन खिलजी के हुलिया शब्द के स्थान पर चेहरा शब्द का प्रयोग किया। सिकंदर लोदी जो कि लोदी वंश का दूसरा शासक था, इसी ने आगरा नगर की स्थापना की थी। और अलाउद्दीन खिलजी वही खिलजी वंश का शासक जिसने इक्ता के स्थान पर नकद वेतन देना शुरू किया। तो देखिए यहाँ पर बोल रहा है हुलिया और चेहरा। तो देखिए जो अलाउद्दीन खिलजी था इसने क्या किया था, अपने समय में सेना में बहुत सारे सुधार किए थे, सेना में सुधार किया था। और इसने क्या किया, जो सैनिक है उनकी सेना में भर्ती होने से पहले उनका हुलिया लिखा जाता था, मतलब कि उनकी जो कदकाठी है, उनका शरीर का जो माप है, मतलब कि सीना कितना चौड़ा है, हाइट कितना है, बाकी शरीर में जो भी चीज़ें हैं ना उसको नाप जोख करके वो लिखा जाता था। इसी को बोला जाता था हुलिया लिखना। क्या बोलते थे इसको? हुलिया लिखना। तो अलाउद्दीन खिलजी के बाद के भी तमाम शासकों ने इस हुलिया वाला जो सिस्टम है जिसको अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू किया था इसको जारी रखा था। क्यों? क्योंकि ये अच्छी चीज़ थी, इससे जो सेना है उसमें अच्छे लोगों की भर्ती हो होने लगी। नहीं तो पहले क्या होता था, कोई मोटा हो, कोई नाटा हो, कोई बिल्कुल पतला दुबला हो, तो वैसे लोग भी सेना में भर्ती हो जाते थे। लेकिन हुलिया लिखा जाना जब शुरू किया गया तो सैनिकों का एक डाटा सरकार के पास रहता था, तो इससे काफ़ी हेल्प होती थी। तो अलाउद्दीन खिलजी और उसके बाद के शासकों ने इसको हुलिया बोला, लेकिन सिकंदर लोदी उसने हुलिया शब्द के स्थान पर चेहरा शब्द का प्रयोग किया। तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। तो तीनों ही ऑप्शन आपके सही हैं। तो देख लेते हैं, एक दो तीन आपका सही होगा। सही कथन का चयन कीजिए बोल रहा है, तो एक दो तीन आपका सही होगा। तो ये तमाम चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अटाला देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? अटाला देवी का मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है अटाला देवी का मंदिर। तो ये जो मंदिर है अटाला देवी का मंदिर, ये कहाँ है? जौनपुर में है। कहाँ है? जौनपुर में। ध्यान रखेंगे, जौनपुर जिसकी स्थापना फिरोज शाह तुगलक द्वारा अपने चचेरे भाई जौना खान, जिसका नाम क्या था, मुहम्मद बिन तुगलक, तुगलक वंश का दूसरा शासक, तो उसी के याद में फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर नामक नगर की स्थापना की थी। ये मिस्टेक से हो गया है, माफ़ी चाहूँगा। तो जो फिरोज शाह तुगलक था उसने जौनपुर नगर की स्थापना की और कालांतर में तुगलक वंश के अंतिम शासक नासिरुद्दीन महमूद शाह के समय में ये जो जौनपुर है स्वतंत्र राज्य बन जाता है। यहाँ पर सरकी वंश के शासकों ने शासन किया था। कौन से वंश ने? सरकी वंश के शासकों ने शासन किया था। और जो जौनपुर है ये कला और स्था विशेष करके स्थापत्य कला के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाने लगा। तो यहाँ पर काफ़ी सारी निर्माण कार्य हुआ था। इन्हीं में से एक था अटाला देवी का मंदिर। सॉरी ये मस्जिद है, माफ़ी चाहूँगा, यहाँ मैंने मंदिर लिखा था वो भी आधा लिखा, ये मस्जिद है अटाला देवी का मस्जिद।
ध्यान रखेंगे, अपने आप में थोड़ा सा नाम ही अलग है, अटाला देवी का मस्जिद। देखिए क्या था कि ये जो मस्जिद है ना, अटाला देवी का मस्जिद, ये जौनपुर में स्थापित है और पहले ये एक मंदिर हुआ करता था, अटाला देवी का मंदिर हुआ करता था, जिसको कि कन्नौज के राजा विजय चंद्र द्वारा बनवाया गया था। और बाद में फिर जब यहाँ जौनपुर राज्य की स्थापना हुई तो जो जौनपुर के शासक थे उन्होंने अटाला देवी के मंदिर के कुछ भागों को तुड़वा करके उसी के अवशेष में मस्जिद का निर्माण करवाया और इसी मस्जिद को बोला गया अटाला देवी मस्जिद। तो ध्यान रखेंगे, कई बार पूछा गया है किसने बनवाया था, तो कन्नौज के शासक विजय चंद्र ने इसको बनवाया था, अटाला देवी मंदिर को। और मस्जिद को किसने बनवाया था, तो इब्राहिम शाह, इब्राहिम खां सरकी, जो जौनपुर का शासक था इब्राहिम खां सरकी, उसने अटाला देवी मंदिर को तुड़वाया और उसी के भग्नावशेषों पर अटाला देवी मस्जिद का निर्माण करवाया। तो मंदिर किसने बनाया? विजय चंद्र। और मस्जिद किसने बनाया? इब्राहिम खां सरकी। यहाँ पर अटाला देवी मस्जिद के अलावा और भी कई सारी मस्जिदें हैं, जैसे कि झंझीरी मस्जिद, ये भी पूछा जाता है। एक आपको खलीस मुखलिस मस्जिद भी यही मिलेगा, तो ये सब चीज़ें पूछा जाता है। झंझीरी मस्जिद याद रखेंगे और अटाला देवी का मस्जिद, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न कथन को पढ़िए। तो कथन दिया हुआ है, पढ़ लेते हैं। पहला बोल रहा है संस्कृत कवि उदयराज, संस्कृत कवि उदयराज राणा सांगा के दरबार में थे। तो देखिए राणा सांगा जी के दरबार में इस नाम का कोई भी व्यक्ति नहीं था। राणा सांगा जो कि मेवाड़ के शासक थे और राणा सांगा के साथ ही मुगल बादशाह बाबर का खानवा का युद्ध हुआ था। कब हुआ था? 1527 में। तो ये वाला आपका जो है गलत हो जाएगा। अगला दिया है राणा सांगा ने मेवाड़ के 32 किलों का निर्माण करवाया। देखो क्या बोल रहा है, राणा सांगा ने मेवाड़ के 32 किलों का निर्माण करवाया। तो ये भी गलत है। जो मेवाड़ में जो 32 किले हैं ना, उसका निर्माण राणा सांगा ने नहीं करवाया था। किसने करवाया था? राणा कुंभा ने करवाया था। राणा कुंभा ने यहाँ पर जो 32 किले हैं उसका निर्माण करवाया था। तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। तीसरा बोल रहा है मालवा के महमूद खिलजी को परास्त कर राणा सांगा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया। तो ये क्या सही है? तो देखो ये भी गलत है आपका, ये भी गलत है, क्योंकि जो राणा कुंभा ने परास्त किया था, राणा कुंभा ने मालवा के महमूद खिलजी को राणा कुंभा ने परास्त किया था। अब देख लेते हैं एक बार, संस्कृत कवि उदयराज ये ना कहाँ पर था? तो आपका जो गुजरात है ना, गुजरात का जो शासक है महमूद बेगड़ा, उसके यहाँ ये रहा करता था। कौन? उदयराज संस्कृत कवि था और ये महमूद बेगड़ा जो कि गुजरात का शासक था उसके यहाँ रहता था। और इसने ना महमूद चरित की रचना की है। किसने? उदयराज ने। महमूद चरित, महमूद शाह बेगड़ा के लिए, और उसी के दरबार का ये दरबारी कवि था। और जो मेवाड़ के जो 32 किले हैं, मेवाड़ के जो 32 किले हैं उनका निर्माण राणा कुंभा ने करवाया था, न कि राणा सांगा। तो ये भी आपका गलत। महमूद खिलजी, ये कहाँ का शासक था? महमूद खिलजी तो मालवा का शासक था, इसको राणा कुंभा ने परास्त किया। और अपना जो चित्तौड़ है, मेवाड़ है, वहाँ पर विजय स्तंभ, जिसको कीर्ति स्तंभ भी बोला जाता है। तो ये तीनों ही पॉइंट आप लोगों का गलत होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, तो यहाँ पर ना आपका इनमें से कोई नहीं एक होना था, द इनमें से कोई नहीं, ऐसा कुछ होना था, तो वो मैंने नहीं दिया है। यहाँ पर तीनों ही आपके गलत है। सही कथन का चयन करिए बोल रहा है, तो तीनों ही यहाँ पर गलत है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद जी के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो स्वामी विवेकानंद जी के संबंध में कुछ कथन दिए हुए हैं, देख लेते हैं। पहला बोल रहा है, अठारह सौ तिरानवे में न्यूयॉर्क में विश्व धर्म महासभा में भारत की ओर से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया। कब बोल रहा है? तो देखिए अठारह सौ तिरानबे में, बिल्कुल सही है। अठारह सौ तिरानबे में जो अपने स्वामी विवेकानंद जी थे वो अमेरिका गए थे, लेकिन यहाँ पर जो न्यूयॉर्क दिया है ना, न्यूयॉर्क में धर्म महासभा का आयोजन नहीं हुआ था। कहाँ हुआ था? तो शिकागो में। शिकागो जो कि अमेरिका में ही है, अमेरिका का दूसरा नगर है शिकागो, तो शिकागो में हुआ था ये धर्म सभा। तो ये वाला जो पॉइंट है आप लोगों का गलत हो जाएगा। बाकी अठारह सौ तिरानबे में ये धर्म सभा का आयोजन हुआ था, धर्म महासभा, तो इसमें इन्होंने जो है सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था भारत की तरफ से, लेकिन ये कहाँ हुआ था? शिकागो में। तो ये पॉइंट आप लोगों का गलत होगा। दूसरा बोल रहा है अठारह सौ संतानबे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना होना है, ये स्थापना की, तो अठारह सौ सत्तानबे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई। जी हाँ, बिल्कुल सही है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई अठारह सौ सत्तानवे में। इसके बाद इनके गुरु परमहंस जी थे, ये भी सही है। अठारह सौ दो, उन्नीस सौ दो में इन्होंने महासमाधि ले ली थी। हाँ, इन्होंने महासमाधि ले ली थी। तो जो पहला वाला जो कथन है वो गलत है, ध्यान रखेंगे। तो ये जो है अठारह सौ तिरानबे में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित धर्म महासभा में भारत की तरफ से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व करते हैं और इनके द्वारा जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी। और इन्होंने ना अमेरिका में भी अपनी संस्थाएं खोली थी, न्यूयॉर्क में स्थापित की थी, सैन फ्रांसिस्को में स्थापित की थी, लॉस एंजलिस में भी इन्होंने अपनी संस्था स्थापित की थी। तो ये तमाम चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे, आपका जो ऑप्शन है असही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस अधिवेशन के विषय में कौन सा कथन सत्य है? तो कांग्रेस के अधिवेशन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है ये आप लोगों को बताना है। पहला दिया हुआ है उन्नीस सौ छह, उन्नीस, सॉरी, उन्नीस सौ पाँच के बनारस अधिवेशन में गोपाल कृष्ण गोखले ने स्वशासन की मांग की थी। तो क्या बोल रहा है कि 1905 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? बनारस में। और यहाँ पर गोपाल कृष्ण गोखले जी ने स्वशासन की मांग की। स्वशासन मतलब खुद का शासन, तो ये वाला पॉइंट बिल्कुल सही है। अगला बोल रहा है 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में, ये यहाँ न होना था, अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने स्वराज की मांग की, ये भी बिल्कुल सही है। 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस में फूट पड़ गया, ये भी बिल्कुल सही है। तो तीनों कथन सही है, तो ध्यान रखेंगे। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे, गोपाल कृष्ण गोखले जी ने पहली बार स्वशासन की मांग की थी 1905 में, और कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी ने पहली बार स्वराज की मांग की थी। अच्छा, स्वराज जो शब्द है ना, इसको लेकर के अलग अलग तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि पहले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने स्वराज शब्द का प्रयोग किया, तो वो थे अपने जो आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती जी। उन्होंने अपनी पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश में स्वराज का उल्लेख किया है। वैसे इनसे भी पहले छत्रपति शिवाजी महाराज ने स्वराज का प्रयोग किया था, लेकिन उनका जो स्वराज था वो केवल और केवल जो मराठी भाषी क्षेत्र थे वहीं तक सीमित था, मतलब कि विस्तृत नहीं था। इसके बाद जो बाल गंगाधर तिलक जी थे, उन्होंने एक वक्तव्य कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर के रहूंगा। तो ये 1916 के लखनऊ अधिवेशन की बात है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे। और 1907 में सूरत में अधिवेशन होता है कांग्रेस का, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, कांग्रेस के जो लोग हैं वो दो दलों में बट जाते हैं, एक नरम पंथ और एक गरम पंथ। देखिए क्या था कि कांग्रेस में दो दल बन गए थे, एक जो है बिल्कुल हाथ जोड़ करके काम करना चाहता था, अंग्रेजों को एप्लीकेशन लिखना, आवेदन पत्र प्रस्तुत करना, इस टाइप से। और जो दूसरा जो दल था वो ठीक है हाथ जोड़ रहे ठीक है, लेकिन अगर काम नहीं हो रहा है तो उंगली टेढ़ा भी करना पड़ेगा, इस टाइप का विचार रखते थे। मतलब कि हड़ताल करना, आंदोलन करना, इस टाइप की चीज़ों को भी समर्थन करते थे गरम दल वाले। तो यहाँ पर 1907 में ये जो कांग्रेस है गरम दल और नरम दल में बट जाता है। कई बार पूछा गया है गरम दल और नरम दल किस अधिवेशन में बटे थे, तो सूरत 1907। तो आपका जो है तीनों सही है, तो 1 2 3 आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लखनऊ अधिवेशन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो देखो जो कांग्रेस में जो फूट पड़ा था वो कहाँ से पड़ा था, सूरत अधिवेशन 1907। अब जो है 1916 में लखनऊ में अधिवेशन होता है कांग्रेस का, और यहीं पर जो है कांग्रेस के नरम दल और गरम दल के बीच सुलह हो जाती है। तो देखते हैं कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। पहला बोल रहा है अंबिका चरण मजूमदार ने अध्यक्षता की थी। जी हाँ, ये बिल्कुल सही है, अंबिका चरण मजूमदार ने अध्यक्षता की थी। अंबिका चरण मजूमदार, इन्होंने ही इस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। दूसरा दिया है तिलक व जिन्ना के प्रयासों से कांग्रेस में सुलह हुआ। क्या बोल रहा है, तिलक मतलब कि बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों के प्रयासों से कांग्रेस में सुलह हुआ। मतलब कि कांग्रेस जो कि दो दलों में बट गया था ना, गरम दल और नरम दल, तो इन दोनों के बीच उन्नीस के लखनऊ अधिवेशन में सुलह हुआ और बोल रहा है कि तिलक और जिन्ना के प्रयासों से, तो नहीं, यहाँ पर जो जिन्ना है उनका नाम नहीं है, यहाँ पर बाल गंगाधर तिलक जी के साथ एनी बेसेंट की भूमिका थी। जो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट, इन दोनों के प्रयासों से गरम दल और नरम दल के बीच सुलह हुआ। तो आपका ये वाला पॉइंट जो है गलत हो जाएगा। तीसरा बोल रहा है तिलक एवं एनी बेसेंट के प्रयासों से मुस्लिम लीग व कांग्रेस में समझौता हुआ। देखो जो लखनऊ अधिवेशन था 1916 का, तो इसमें जो है मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच भी समझौता हुआ था, लेकिन ये जो समझौता हुआ था इसमें एनी बेसेंट का कोई भी रोल नहीं था। यहाँ पर बाल गंगाधर तिलक जी के साथ कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना। तो यहाँ पर मोहम्मद अली जिन्ना आएगा और यहाँ पर एनी बेसेंट आएगा, तो ये दोनों आपके गलत है। तो यहाँ पर केवल और केवल एक आपका आंसर सही होगा। तो लखनऊ अधिवेशन के संदर्भ में आप याद रखिएगा, अक्सर पूछा जाता है, 1916 में हुआ था, अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार। और यहाँ पर कांग्रेस के जो नरम दल गरम दल दोनों में सुलह हुआ था, जिसमें बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट जी की भूमिका थी। और वहीं कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो समझौता हुआ उसमें बाल गंगाधर तिलक और मोहम्मद अली जिन्ना जी का योगदान था। आगे बढ़ते हैं, तो ये आपका आंसर होगा एक। आगे बढ़ते हैं, कुतुब मीनार से कौन संबंधित नहीं था? कुतुब मीनार, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो अपने जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उन्होंने जो है इसको बनवाना शुरू किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में एक सूफी संत हुआ करते थे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जिसको कि कुतुबुद्दीन ऐबक बहुत मानता था और उसने जो है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में ही दिल्ली में कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य शुरू करवाया था। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक की सन 1210 में लाहौर में डेथ हो जाती है। वो कैसे मरा था? तो चौगान खेल रहा था। चौगान जिसको हम लोग पोलो के नाम से जानते हैं, चौगान को हम लोग पोलो के नाम से जानते हैं ना, पोलो या फिर इसी को बोलेंगे चौगान। तो चौगान खेल रहा था और घोड़े से गिर जाता है और फिर इसकी मृत्यु हो जाती है कुछ समय बाद। तो ये जो कुतुब मीनार का जो निर्माण कार्य है ये अधूरा रह जाता है। आगे चल करके इस निर्माण कार्य को किसने पूरा किया? तो इल्तुतमिश ने। ध्यान रखेंगे किसने पूरा किया? इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश इस चीज से जुड़ा हुआ है, मतलब कि आ, क्या कहते हैं अपने आ, जो कुतुब मीनार है उससे इल्तुतमिश का संबंध है। तो ये वाला आपका जो है पहला वाला आपका सही हो जाएगा, मतलब इल्तुतमिश जुड़ा हुआ था, कौन संबंधित नहीं था ये आपको बताना है ना। आगे देखते हैं, इसके बाद दिया हुआ है फिरोज शाह तुगलक। तो देखो फिरोज शाह तुगलक जो कि तुगलक वंश का शासक था, तो क्या था कि जो कुतुब मीनार था ना, उस समय के साथ तो उसमें कुछ आ, आ, मतलब तूफान उफान के कारण कुतुब मीनार को थोड़ा सा क्षति पहुंच गया था। तो फिरोज शाह तुगलक और उसके बाद सिकंदर लोदी, इन दोनों ने कुतुब मीनार में मरम्मत कार्य करवाया था। तो ये तीनों जो हैं कुतुब मीनार से संबंधित है, मतलब कुछ ना कुछ काम करवाया। बाकी जो अकबर है इसने अपना जो कुतुब मीनार है उससे उसके संबंध में कोई भी काम नहीं करवाया था, ध्यान रखेंगे इसने जो है कोई भी काम नहीं करवाया था। हाँ, इल्तुतमिश ने अपना जो बदायूं है ना, बदायूं, बदायूं में जामा मस्जिद बनवाया था इल्तुतमिश ने, तो बदायूं के जामा मस्जिद का जीर्णोद्धार करवाया था अकबर ने। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे अगर कभी पूछा जाए तो। बाकी ये जो चीज़ें हैं इसका कहीं भी आ, मतलब ये तीनों जो हैं कुतुब मीनार से जुड़े हुए हैं, बाकी अकबर इससे संबंधित नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारियों का सही कालक्रम निर्धारित कीजिए। तो महाराजा रणजीत सिंह जिन्होंने सिख साम्राज्य की स्थापना की थी और इनकी मृत्यु हो जाती है अठारह सौ उनचालीस में। उसके बाद इनके जो उत्तराधिकारी हुए, चार उत्तराधिकारी हुए और चारों जो है लगभग दस वर्षों तक शासन करते हैं और पूरा का पूरा जो पंजाब है दसवें वर्ष में अंग्रेजों के अधिकार में चला जाता है। तो दिया हुआ है दलीप सिंह, शेर सिंह, खड़क सिंह और नौनिहाल सिंह। तो देखते हैं कौन-कौन कैसे उत्तराधिकारी हुए। तो जैसे ही महाराजा रणजीत सिंह की डेथ होती है तो खड़क सिंह ये पहले शासक बनते हैं। कौन? खड़क सिंह ये पहले बनते हैं। खड़क सिंह के बाद इनके जो बेटे होते हैं नौनिहाल सिंह, ये शासक बनता है। नौनिहाल सिंह के बाद ये शेर सिंह, उसके बाद आखिरी में बनता है दलीप सिंह। तो ये आपका क्रम होगा तीन, तीन ये चार ना, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक आपका आंसर होगा। देखो जो खड़क सिंह है ना, ये मतलब बिल्कुल भी योग्य नहीं था, ये अफीम खाने का बड़ा शौक रखता था, तो इसकी बहुत जल्दी डेथ हो जाती है। और इसका जो बेटा है नौनिहाल सिंह अपने पिता के क्रियाक्रम से लौट रहा होता है और रास्ते में दुर्घटनावश उसकी मृत्यु हो जाती है। और जो शेर सिंह है इसकी हत्या कर दी गई थी। और जो दलीप सिंह है इसी के समय में प्रथम और द्वितीय आंग्ल सिख लड़े गए थे और दोनों ही आंग्ल सिख युद्धों में अंग्रेजों, अंग्रेजों ने सिखों को बुरी तरह से परास्त कर दिया था। और जो दूसरा आंग्ल सिख युद्ध था उसके बाद सिख साम्राज्य का ही पतन हो गया और पूरे के पूरे सिख साम्राज्य का विलय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के राज्य क्षेत्र में कर दिया गया और महाराजा दलीप सिंह को इंग्लैंड भेज दिया गया। वहाँ पर इसके रहने खाने सब कुछ के लिए व्यवस्था कर दिया गया और इंग्लैंड में ही इसको रखा गया दलीप सिंह को। तो दलीप सिंह आखिरी शासक हुआ, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और इसका जो विलय है पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में लगभग सोलह, अठारह सौ अड़तालीस उनचास में हुआ था। डलहौजी इस समय बंगाल का गवर्नर जनरल था, ध्यान रखेंगे। उसी के समय में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ था और अठारह सौ उनचास के करीब पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का। अच्छा, आपका आंसर क्या होगा? तीन चार दो एक ना, तीन चार दो एक ये आपका आंसर होगा। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं इस वीडियो का। ए ओ ह्यूम की जीवनी किसने लिखी थी? ए ओ ह्यूम ये कौन है? तो ये आपके जो ब्रिटिश, सॉरी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ये संस्थापक था। अठारह सौ पचासी में इसी के द्वारा जो है राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई, जिस समय भारत का वायसराय कौन था? डफरिन, लॉर्ड डफरिन ये वायसराय था। और इसका जो अधिवेशन है, पहला जो अधिवेशन है बम्बई के गोकुलदास तेजपाल गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज ना, यही नाम था, मैं शायद नाम भूल रहा हूँ, लेकिन वो संस्कृत कॉलेज था कहाँ पर, बम्बई में। तो वहाँ पर इसकी पहली अधिवेशन हुई थी जिसमें बहत्तर सदस्यों ने भाग लिया था। तो जो ए ओ ह्यूम है इसकी जीवनी किसने लिखी थी, आपको ये बताना है। सी एफ एंड्रयूज की अगर मैं बात करूं तो इनको दीन बंधु के नाम से जाना जाता है और ये महात्मा गांधी जी के बहुत अच्छे दोस्त थे और गोपाल कृष्ण गोखले जी के साथ भी इनके अच्छे संबंध थे। इसके अलावा जो अपने रविंद्रनाथ टैगोर जी थे उनके साथ भी इनके अच्छे संबंध थे। तो इनका जो है ना भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भी काफ़ी अच्छा खासा रोल रहा है, क्योंकि महात्मा गांधी जी के साथ ये रहा करते थे। लेकिन इन्होंने जो है ए ओ ह्यूम की जीवनी नहीं लिखी है। ये ना एक वो थे जो चर्च के पादरी थे, मतलब चर्च में जो होता है ना प्रीस्ट, वो थे ये। जॉर्ज यूले, जॉर्ज यूले जिसने 1888 में इलाहाबाद में कांग्रेस के चौथे अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, इसने भी नहीं लिखा है। तो किसने लिखा है? विलियम वेडरबर्न, विलियम वेडरबर्न, इसने भी कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। तो इसी ने जो है अपने ए ओ ह्यूम इसकी जीवनी लिखी, बायोग्राफी। उसके बाद जो दादा भाई नौरोजी हैं ये भी कांग्रेस के संस्थापक सदस्य थे और अभी मैंने बताया पीछे 1906 में इन्होंने जो है कांग्रेस की अध्यक्षता की और पहली बार जो है स्वराज की मांग की थी। किसने? दादा भाई नौरोजी जी ने। तो ये सारा कुछ आप लोग याद रखेंगे और इसी के साथ आज का जो वीडियो है समाप्त होता है। आज मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा अगर कोई ज़्यादा एक्सप्लेन खोज रहा था होगा तो। हालांकि कई सारे बच्चे तो बोल रहे हैं कि सर इतना ज़्यादा एक्सप्लेन मत किया करिए, लेकिन कई सारे बच्चे जो है इसको बोल रहे हैं कि सर और भी ज़्यादा एक्सप्लेन करो। तो चलिए हम करते रहेंगे ऐसे ही। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।